Hello everyone, welcome to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ ये बहुत ही yummy सी popsicle जो घर में रखे हुए कुछ सामानों से बन सकती है। चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने एक कप दूध लिया है, ये ढाई सौ एम एल दूध है और ये और ये एक चौथाई कप दूध है और ये दो चम्मच जो है मैंने कोको पाउडर लिया है। ये प्लेन कोको पाउडर, इस पर कोई फ्लेवर नहीं है। और ये एक चम्मच जो है वो चॉकलेट सिरप है और ये डेढ़ चम्मच जो है वो गेहूँ का आटा है। जी हाँ, ये गेहूँ का आटा है जो सबके घर में आसानी से मिल सकता है। और जो हमने एक चौथाई कप दूध लिया था ना, इसी से हम एक अच्छा सा स्मूथ सा पेस्ट बना लेंगे। इस lockdown में सामान में मिलना मुश्किल है, तो आइसक्रीम खाने की क्रेविंग हो रही हो तो आपको ये रेसिपी जो है वो बहुत हेल्प करेगी। अगर आपके पास कोको पाउडर नहीं है तो आप इस तरह का plain batter, plain ice cream बना सकते हैं। कोई एक ऐस, कोई भी एसेंस डालकर आप उसे एंजॉय कर सकते हैं। चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने एक कप पतीले में एक कप दूध लिया है। इसे हम तब तक बॉईल करना है जब तक इसमें उबाल ना आ जाए। उबाल आने इतने दूध में पाँच छः popsicle तो आराम से बन जाती है। इसमें अब हम तब तक वेट करना है जब तक इसमें बॉयल ना आ जाए। जैसे ही उबाल आ जाएगा उसके बाद हम अपने सारे इंग्रेडिएंट्स इसमें डालेंगे। बस हल्का सा विस्क कर रही हूँ मैं इसे, नीचे तले पे लगे ना दूध इसलिए। ये मैंने जो आटे का घोल बनाया था ना, इसे बस एक बार चलाकर हम इसे धीरे धीरे डालना है। एक साथ मत डालिएगा, नहीं तो लम्स पड़ सकते हैं, इसलिए धीरे धीरे करके इसे डालिए और दूध के साथ अच्छे से डिज़ोल्व करना है। एक विस्कर की हेल्प से मैं इसे अच्छे से डिज़ोल्व कर रही हूँ। पाँच चम्मच जो है मैं शक्कर डाल रही हूँ। आप शक्कर जो है अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं, ये आपके ऊपर है कि अगर आप मीठा पसंद करते हैं तो आप मीठा ज़्यादा डाल सकते हैं। अब मैं सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देती हूँ, जिस पे शक्कर भी है दूध के साथ अच्छे से मिक्स हो जाए। अब बस सारे इंग्रेडिएंट्स को तब तक हमें पकाना है जब तक ये गाढ़ा ना हो जाए। अभी देखिए हल्का हल्का गाढ़ा हो गया है। अब सारी चीज़ें हमने मिक्स कर दी है और इस टाइम पे अब हम कोको पाउडर जो है उसको भी मिक्स कर देंगे। कोको पाउडर डालते समय ये थोड़ा सा टाइम लेती है मिक्स मिक्स होने में, इसलिए आराम से इसे हल्के हाथों से मिक्स करते रहिएगा। गैस बंद करके भी आप इसे मिक्स कर सकते हैं और दोबारा गैस पे चढ़ाकर फिर से इसे गाढ़ा कर सकते हैं। अब देखिए सारा कोको पाउडर जो है वो दूध के साथ अच्छे अच्छे तरह से मिक्स हो गया है और ये मिश्रण काफ़ी गाढ़ा भी हो गया है। बस हमें इसी तरह की कंसिस्टेंसी चाहिए। जब तक मिश्रण गाढ़ा ना हो जाए तब तक हमें उसे पकाते रहना है। अब चलिए हम इसे साइड में रख देते हैं ठंडा होने के लिए। अब आधा घंटा हो गया है और हमारा मिश्रण जो है वो ठंडा हो गया है। अब मैं मिक्सी में इसे एक बार अच्छे से चला दूँगी। अगर आपके पास कोको पाउडर नहीं है तो आप प्लेन फ्लेवर की भी आइसक्रीम बना सकते हैं। बस अब सारा मिश्रण हम इस मिक्सी जार में डालकर इसे अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे।
एक स्मूथ सा पेस्ट हो जाए तब तक हमें इसे ब्लेंड करना है और किसी भी एयर टाइट कंटेनर में इसे पोर कर दीजिए। दो घंटे के लिए हम इसे रेफ्रिजरेट करेंगे, उसके बाद हम एक बार इसे और चलाएंगे, जिससे ये अब मैं इसमें जो हमारे पास ये चॉकलेट सिरप था ना, उससे भी मिक्स कर देंगे। आप इसे मिक्सी में भी डालकर इसे अच्छे से चंक्स कर सकते हैं, पर मैं इसी में मिक्स कर दे रही हूँ इसे, क्योंकि हमें एक बार और इसे और चलाना है ना अभी। तो दो घंटे के लिए हम इसे सेट होने के लिए रख रहे हैं फ्रीजर में। दो घंटे बाद हम इसे एक बार फिर चलाएंगे, उसके बाद हम डिस्पोज़ल कप में पोर करेंगे। दो बार चलाने से आइसक्रीम बहुत ज़्यादा फ्लफ़ी और एकदम सॉफ्ट बनती है। इसे मैं एक बार फिर से मिक्सी में हम चंक करेंगे। ये दो घंटे हो गए, मिश्रण जो है बहुत ज़्यादा सेट नहीं हुआ है। ये देखिए इस तरह का है। बस इसे मैंने एक बार मिक्सी में चला दिया है। अब हम इसे पोर कर देते हैं कप्स में। आपके पास आइसक्रीम मोल्ड्स हैं तो आप आइसक्रीम मोल्ड्स में भी पोर कर सकते हैं, पर मैंने डिस्पोज़ल कप में पोर किया है क्योंकि डिस्पोज़ल कप सबके यहाँ होते हैं। तरह से हम सारे जो डिस्पोज़ल कप है उसको अच्छे से फिल कर देंगे। अगर आपके पास चॉकलेट चिप्स हैं तो आप उसे भी डाल दीजिएगा। जो चॉकलेट चिप्स के चंक्स आएंगे ना मुंह में तो बहुत अच्छे लगते हैं। अगर आपके पास नहीं है तो आप कैडबरी चॉकलेट्स भी डाल सकते हैं। पीसेस करके आप कैडबरी चॉकलेट्स के भी डाल सकते हैं। अब मैंने सबको एल्यूमिनियम फॉइल से कवर कर दिया और आइसक्रीम स्टिक लगाकर इस सब चीज़ों को हम रात भर रख देते हैं। पूरी रात हमने आइसक्रीम रखी थी और हमारी आइसक्रीम जो है वो काफ़ी अच्छे से सेट हो गई है। एल्यूमिनियम फॉइल्स को इस पे से निकाल देते हैं। देखिए अच्छे से जम भी गई है और ये बहुत क्रीमी बनती है। इसमें कोई भी बर्फ़ के क्रिस्टल नहीं जमेंगे और आपको बिल्कुल भी नहीं पता चलेगा कि हमने आटा डाला। बिल्कुल भी स्मेल नहीं आती है आटे से, क्योंकि आटा जो है वो दूध के साथ अच्छे से पक जाता है। देखिए मैंने सारी आइसक्रीम को डीमोल्ड कर लिया और देखिए लग रही है ना बहुत yummy, और ये खाने में भी ट्रस्ट में बहुत yummy yummy. मैंने एक डेयरी मिल्क को मेल्ट करके इस तरह की प्लास्टिक बैग में डाल दिया है और हल्के हल्के से इसे आइसक्रीम के ऊपर, popsicle के ऊपर पोर कर देते हैं। आप चाहें तो इसे चॉकलेट सिरप में भी डिप कर सकते हैं और इन्जॉय कर सकते हैं। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती है तो अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो please subscribe to my channel और प्रेस करिएगा बेल को, जिससे आप जितने भी नए वीडियोस के नोटिफिकेशन हैं वो आपको मिलते रहेंगे। देखिए कितनी क्रीमी बनी है, इसलिए आप भी बनाइए और घर पे रहिए और अपना ध्यान रखिएगा। Thank you.